चलिए बात करते हैं Metric system में किसी ऑब्जेक्ट के वेट को नापने के यूनिट्स के बारे में। और यहाँ पर मैं वेट को इन्वर्टेड कॉमास में लिख रही हूँ क्योंकि दरअसल Metric system में वेट को नापने के यूनिट्स नहीं होते हैं। Metric system में हमारे पास होते हैं मास को नापने के यूनिट्स। और अक्सर हम इन दोनों वर्ड्स को एक दूसरे की जगह पे इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जैसे जैसे आप और साइंस पढ़ेंगे और अपने साइंटिफिक करियर में आगे बढ़ेंगे, आपको पता चल जाएगा कि ये दोनों चीज़ें ये अलग-अलग हैं। तो मास ये हमें बताता है कि किसी चीज़ के अंदर कितना स्टफ है, कितना मैटर भरा हुआ है, कितना सब्सटेंस है किसी ऑब्जेक्ट में। ये हमें बताता है इस बारे में कि किसी चीज़ की वेलोसिटी को बदलना कितना मुश्किल है। और अगर हम बात करें वेट की, तो वेट हमें बताता है कि कितना फोर्स लग रहा है ग्रेविटी को उस चीज़ को नीचे खींचने में। तो आमतौर पर हम लोग सेम प्लैनेट पे ही रहते हैं और उसी प्लैनेट के सेम पार्ट पर भी रहते हैं। तो अगर किसी चीज़ का मास ज़्यादा होता है तो उसका वेट भी ज़्यादा होगा, और अगर किसी चीज़ का वेट ज़्यादा है तो इसका मतलब है कि उसका मास भी ज़्यादा होना चाहिए। और इसी रिलेशनशिप की वजह से हम वेट और मास इन दोनों वर्ड्स को एक दूसरे के लिए अधिकतर इस्तेमाल करते हैं। और आज के इस डिस्कशन में भी यहाँ पर मैं इन दोनों वर्ड्स को एक दूसरे के लिए इस्तेमाल करूँगी, लेकिन आप आगे पाएंगे कि इनमें थोड़ा सा फ़र्क है और उस फ़र्क को हमें कैसे देखना चाहिए। लेकिन आज की बात के लिए इसे हम एक ही चीज़ मानेंगे। तो Metric system में रिलेटिवली हल्की चीज़ों को नापने के लिए हम gram का इस्तेमाल करते हैं। और gram का अंदाज़ा लगाने के लिए आपने पेपर क्लिप्स तो देखी ही होंगी कुछ इस तरीके से। तो ये पेपर क्लिप्स, इनका जो भार होता है ये कुछ gram में होता है। इसके अलावा अगर आप कभी किसी सोने की दुकान पे गए होंगे, सोने चांदी की दुकान पे, तो आपने सोने या चांदी के सिक्के खरीदे होंगे। ये जो सिक्का होता है इसका भार भी gram में होता है। या फिर अगर आपने कभी नोटों को नापने की कोशिश करी होगी, यहाँ पर अगर हमारे पास ये 2000 का नोट है या फिर 500 का नोट है, तो इसका भार भी कुछ gram में आता होगा। तो आप समझ पा रहे होंगे कि gram का इस्तेमाल हम काफ़ी हल्की चीज़ों को नापने के लिए करते हैं। तो अगर हमारे पास कोई भारी चीज़ है तो उसे हम कैसे नापेंगे? तो काफ़ी भारी चीज़ों को नापने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं kilogram का। और हम जानते हैं कि किलो रिप्रेजेंट करता है थाउजेंड को, तो gram से kilogram तक पहुंचने के लिए हमें gram को मल्टीप्लाई करना होता है थाउजेंड से। हम कह सकते हैं कि वन kilogram ये बराबर होता है थाउजेंड ग्राम्स के। तो यहाँ पर ये छोटे लेटर्स में के और जी रिप्रेजेंट करते हैं kilogram को और ये जी रिप्रेजेंट करता है gram को।
तो kilogram का अंदाज़ा लगाने के लिए जब भी आप बाज़ार में सब्ज़ी लेने जाते होंगे तो आप kilogram में ही सब्जियां लेते हैं। आप बोलते होंगे एक किलो आलू या फिर दो किलो आलू दे दो, तो वो दरअसल kilogram की ही बात हो रही होती है वहाँ पे। इसके अलावा आप अपना वज़न भी नापते होंगे kilogram में। तो अगर किसी आदमी का जो वेट है, अगर वो मान लेते हैं 65 किलोग्राम्स के बराबर है, तो ये हमें बताता है कि वो आदमी कितना भारी है। तो kilogram को आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि अगर आपके पास एक क्यूब है इस तरीके से, यहाँ पर मैं पहले अपना क्यूब बना लेती हूँ। अगर आपके पास एक क्यूब है जिसके सभी डायमेंशंस बराबर हैं 10 सेंटीमीटर के, यहाँ पर हमारे इस लेंथ जो है इस क्यूब की ये 10 सेंटीमीटर है, इसकी ये जो हाइट है ये भी 10 सेंटीमीटर है और इसकी ये जो विड्थ है ये भी 10 सेंटीमीटर के बराबर है। तो इस क्यूब का जो कुल वेट होगा ये बराबर होगा वन kilogram के। इसके अंदर का वेट ये बराबर होगा वन kilogram के। और आप इसे ऐसे भी सोच सकते हैं कि अगर आप किसी दुकान में जाते हैं और एक लीटर पानी की बॉटल खरीदते हैं, ये हमारे एक लीटर पानी की बॉटल है और इसके अंदर कुछ पानी है, तो इस पानी का जो वेट होगा इस एक लीटर की बॉटल में इस पानी का वेट बराबर होगा वन किलोग्राम्स के। तो ये तो बात हो गई gram और kilogram की, लेकिन अगर आपको gram से भी हल्की चीज़ों को नापना हो, हालांकि उसकी ज़रूरत हमें नहीं पड़ेगी क्योंकि gram ही बहुत हल्का होता है, तो gram से भी हल्की चीज़ों को नापने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं milligram का। और हमें पता है कि जो ये प्रीफिक्स है मिली, इसका मतलब होता है थाउजेंथ, यानी कि अगर हम gram का वन थाउजेंथ ले लें तो हमें मिल जाएगा एक milligram. हम कह सकते हैं कि milligram ये थाउजेंथ gram के बराबर होता है। और milligram काफ़ी कम वेट को रिप्रेजेंट करता है। अगर आप milligram का अंदाज़ा लगाना चाहें तो जैसे कि आप जो दवाइयाँ या फिर टैबलेट्स खाते हैं, उसमें जो दवाई की क्वांटिटी होती है वो मिलीग्राम्स में होती है, वो काफ़ी कम वेट की होती है और उसे हम milligram में मेजर करते हैं। और ये ध्यान देना बहुत ज़रूरी है कि ये जो हमारी milligram की यूनिट है, हम कह सकते हैं कि एक gram ये बराबर होती है थाउजेंड milligram के, और हम कह सकते हैं कि milligram ये बहुत ही छोटी यूनिट है वेट को नापने की और इसका इस्तेमाल काफ़ी कम किया जाता है।